शादियों में बनने वाला Matar makhana और पनीर की सब्ज़ी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ, जिसे आप बहुत आसान तरीके से घर पे बना सकते हैं। और इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल एकदम शादियों वाला ही बनने वाला है। बहुत आसान है इसे बनाना और खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब है। अगर आप मेरे बताए हुए टिप्स फॉलो करेंगे तो आपकी ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, अगर आप कोई भी पार्ट स्किप करते हैं तो समझ नहीं आएगा कि सब्ज़ी कैसी बनी। तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने एक कटोरी makhana लिया हुआ है और यहाँ कढ़ाई पे हमें इसको ड्राई रोस्ट करना है। देखिए ऐसे बीच बीच में चलाते हुए लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से जो इसका मॉइस्चर है वो निकल जाना चाहिए। ये हमें ज़रूर करना है। अगर आप ये नहीं करेंगे और ऐसे ही डाल देंगे तो जब आप खाएंगे makhana तो ये आपके दांत में चिपक जाएगा। तो हमें इसको अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ मैंने देखिए इसको अच्छे से भून लिया, इसको साइड में रखती हूँ मैं। अब यहाँ पे दो बड़े चम्मच में ऑयल डाल रही हूँ और ऑयल जब गर्म हो जाएगा तब इसमें हम कुछ डालेंगे मसाले। तो यहाँ मैंने एक चम्मच जीरा, सिनेमन स्टिक, काली मिर्च, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता, ये सारी चीज़ें ली हैं और मेजर मैंने आपको बता दिया है स्क्रीन पे, आप देख सकते हैं कितना कितना लेना है। अब यहाँ पे इसको थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसका जो अरोमा है वो तेल के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा सा भून लेना है और भुनने के बाद यहाँ पे मैं डालूँगी अब प्याज को। तो यहाँ मैंने देखिए दो प्याज लिए हुए हैं, यहाँ देखिए दो प्याज लिए हुए हैं स्लाइस किए हुए। अब यहाँ पे डाल देंगे और इसको हम थोड़ा सा भुनेंगे। इसी के साथ यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक ले लिया है, वो भी डाल देंगे और इसको हमें यहाँ पे थोड़ा सा भून लेना है प्याज और अदरक को। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से चलाते हुए फ्लेम को मैंने अभी इस टाइम हाई पे करा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए प्याज जो है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब जब प्याज सॉफ्ट हो जाएगा तो यहाँ मैं अब डाल रही हूँ, ये देखिए पाँच से छः मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं। आप चाहें तो लहसुन को अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पाँच से छः पीस डाल रही हूँ लहसुन के। अब इसको भी थोड़ा सा यहाँ पे भून लेना है और जब ये भुन जाएगा, देखिए यहाँ पे अच्छे से भुन चुका है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चार, मैंने यहाँ पे देखिए कट किए हुए टमाटर लिए हुए हैं, ये डाल देंगे। लाल लाल आपको टमाटर ले लेने हैं और वो भी डाल के इसमें मैं डालूँगी तीन से चार हरी मिर्च इस तरीके से बीच में से तोड़ के डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए जितना आपको स्पाइसी बनाना है तो आप उस हिसाब से मिर्ची डाल सकते हैं। अब यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये सारी चीज़ें देखिए आपस में अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पाँच से छः काजू डाल रही हूँ ताकि जो हमारी gravy है वो रिच बने और एक मिठास उसमें बना रहे। आप काजू की क्वांटिटी इसमें दस भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए नमक डाल रही हूँ मैं, आधा चम्मच नमक डाल लेना है और एक बार इसको कर लेना है दोबारा से अच्छे से मिक्स। सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। और यहाँ पे ये देखिए बेसिकली मसाला है एक तरीके का, तो ये अच्छे से यहाँ पे मिक्स हो गया है। और अब मैं यहाँ पे ना थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि ये अच्छे से यहाँ पे गल जाए। तो बस अब इसको ढक के ना यहाँ पे पका लेना है ताकि ये सारी चीज़ें आपस में गल जाए। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ डालना भूल गई हूँ, तो यहाँ पे डाल दे रही हूँ एक चम्मच यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल दे रही हूँ, उससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा gravy का। अगर आपके पास है तो कश्मीरी मिर्च का पाउडर आप डाल लें इसमें, नहीं है तो कोई नहीं, आप नॉर्मल भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब अच्छे से मिक्स करने के बाद ना इसको ढक के हमें गलने तक पका लेना है। तो उसके बाद अब देखते हैं यहाँ पे देखिए टमाटर जो है वो अच्छे से यहाँ पे गल गए हैं और ये सारा जो मिक्सचर है वो अच्छे से तैयार है। तो एक बार इसको दोबारा से यहाँ पे मैश कर लेते हैं और यहाँ पे मसाला तैयार है। जब ये अब तैयार है तो मैं यहाँ पे गैस को बंद कर दे रही हूँ और इसको अच्छे से ठंडा होने के बाद हम इसको एकदम फाइन पीस के रख लेंगे। तो यहाँ ठंडा होने के बाद इसको मैं पीस लूँगी। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ाई है और उसमें मैं डाल रही हूँ तेल। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है, लगभग एक चम्मच के करीब यहाँ पे मैंने ऑयल डाला है और कढ़ाई में इस तरीके से अच्छे से फैला लूँगी। और अब मैं यहाँ पे देखिए डालने वाली हूँ पनीर। तो 100 ग्राम मैंने यहाँ पे पनीर लिया है, वो डाल देंगे इसके अंदर। सारा पनीर जो है मैंने देखिए थोड़े से मोटे मोटे क्यूब्स में कट किया है, आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे पनीर को हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो बस यहाँ पे सारा पनीर मैंने डाल दिया है और इसको बस थोड़ा सा इसको हमें यहाँ पे फ्राई कर लेना है। तो चलिए इसको देखिए फ्राई कर लेते हैं। आप चाहे तो ये काम नॉन स्टिक पैन में कर सकते हैं, क्योंकि ये स्टील की कढ़ाई है तो इसमें थोड़ा सा चिपक रहा है। तो आप यहाँ पे इसको अच्छे से भून लें, फ्राई कर लें। तो यहाँ पे देखिए पनीर जो है बस यहाँ पे अच्छे से भुन ही चुका है। तो हल्का सा इसको जलाना नहीं है, हल्का सा बस इसको फ्राई कर लेना है हाई फ्लेम पे। तो यहाँ देखिए पनीर जो है वो हो चुका है और इसको अब मैं निकाल लेती हूँ थाली में या प्लेट में, किसी भी चीज़ में आप इसको निकाल के साइड में रख दें। अब यहाँ मैंने इसको साइड में रख दिया है और इसी में अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ तेल। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच तेल का यूज़ किया है और इसमें अब जो हमने ये मसाला जो ठंडा करा था ना इसको पीस लेना है। और उससे पहले यहाँ मैंने लिए हैं कुछ काजू लिए हैं मैंने यहाँ पे, तो वो भी फ्राई कर लेते हैं। इसको हम लास्ट में डेकोरेट करने के लिए यूज़ करेंगे। तो बस ये काजू है जो है यहाँ पे फ्राई हो चुके हैं, तो इनको भी निकाल लेते हैं। और वो मसाला भी हमें पीस के तैयार कर लेना है, जो हमने प्याज काजू और इस सब का था तो ठंडा करने के बाद हमें पीसना था, वो हम इसको पीस लेंगे। अब ठंडा करने के बाद ही इसको पीसना है। तो यहाँ पे देखिए वो मसाला मैंने पीस के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे वो सारा मसाला हमें इस तेल में डाल देना है। लगभग यहाँ पे तीन बड़े चम्मच के करीब तेल है।
आप इसको सरसों के तेल में भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको रिफाइंड ऑयल में बना रही हूँ। तो बस यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और जो जार में जो भी मसाला रह गया उसमें पानी डाल के इसमें हम डाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अब मैंने जो पानी है उसमें जार में डाल के निकाल लिया है सारा मसाला और अच्छे से मिक्स करना है। और अब आएगी इसमें मसाले डालने की बारी। तो जब मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसमें डालते हैं कुछ मसाले। तो दो चम्मच यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया पाउडर और इसी के साथ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, यहाँ पे डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और यहाँ पे आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। और ये सारी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए मसाले डालने के बाद यहाँ पे कलर जो है बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। वैसे भी gravy का जो रंगत है पहले से ही बढ़िया है, क्योंकि हमने उसमें कश्मीरी मिर्च डाल के अच्छे से आ, मिला लिया था। अब यहाँ पे एक कटोरी मैंने फ्रेश मटर लिए हुए हैं, तो इसी में हम इसको भी भून लेंगे क्योंकि जो मटर हैं वो कच्चे हैं। तो यहाँ पे देखिए मटर को हमें भून लेना है, इसी में ही अच्छे से पका लेना है। तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें डालूँगी ताकि जो मटर है ना वो भी अच्छे से इसमें पक जाए, क्योंकि जो gravy है अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, मसाला जो है। तो यहाँ पे पानी डाल देंगे ना तो मटर भी साथ साथ में पक जाएगा इसी के। चाहे तो आप बॉयल मटर भी इसमें डाल सकते हैं, और चाहे आप इस टाइम इसमें थोड़ा सा जो है ना, पहले तो इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, जितना भी आपको चाहिए। इस टाइम आप स्वाद के अनुसार नमक डाल लें इसमें। और इसमें आप चाहें तो थोड़ी सी चीनी भी डाल सकते हैं मिठास के लिए। तो यहाँ पे जो है अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसे ढक के पका लेना है जब तक मसाला और मटर दोनों ना अच्छे से पक जाएं। तो बस यहाँ पे अच्छे से इसको देखिए मैंने मिक्स करने के बाद इसको ढक के पकने के लिए छोड़ दिया और बीच-बीच में आपको चेक भी कर लेना है। तो देखिए मसाले का कलर और मटर दोनों ही बहुत अच्छे तरीके से आ, क्या कहते हैं पक चुके हैं और कलर देखिए मसाले का कितना बढ़िया आ गया है, मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। तो बस अब इस टाइम ना हमें यहाँ पे डालना है पानी, मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ इसमें अब। तो यहाँ पे देखिए क्योंकि अब इसमें हम जो है makhana paneer इसमें डाल के अब पकाएंगे, तो यहाँ पे हमें गर्म पानी डालना है, ठंडा पानी नहीं डालना है, गर्म पानी डालना है। और बेसिकली कोई भी सब्ज़ी में आप अगर पानी डाल रहे हैं तो गर्म करके डालेंगे तो जो आपकी सब्ज़ी है ना वो बहुत ही बढ़िया बनेगी, कच्ची कच्ची नहीं लगेगी। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है और यहाँ पे जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो जो हमने मखाने रोस्ट करके रखे हैं ना तो वो हमें अब इसमें डालना है। उसकी अब डालने की बारी आ गई है। तो यहाँ पे सारे मखाने जो है इसमें डाल देंगे और जैसे ही मखाने आप इसमें डालेंगे ना थोड़ी देर बाद वो एकदम श्रिंक हो जाएंगे, सिकुड़ जाएंगे, छोटे हो जाएंगे अपने साइज़ में।
तो यहाँ पे बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी ये ऊपर है ना, बाद में जब इसको आप ढक के पका लेंगे ना तो ये सारे आपस में मिक्स हो जाएंगे। तो पानी ना आपको थोड़ा सा इसमें ज़्यादा डालना है क्योंकि makhana जो है पानी सोखेगा इसके अंदर जाने के बाद। पनीर भी डाल देंगे, सारी चीज़ें डाल देनी है अब इसके अंदर। तो बस अच्छे से मिक्स कर लेना है और बस यहाँ पे थोड़ी देर इसको और पकाना है और फिर ये matar makhana sabji की जो है सब्ज़ी तैयार ही है। अब ढक के इसको पका लेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट बाद देखिए, अब देखिए जो है मखाने जो हैं अंदर की साइड जा चुके हैं और इसमें अब मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी। एक चम्मच यहाँ पे कसूरी मेथी डाल देनी है। कसूरी मेथी को मैंने यहाँ पे भून लिया था, उसके बाद फिर मैंने डाला है। तो इससे जो स्वाद है ना कसूरी मेथी का वो और भी बढ़िया आता है। तो यहाँ पे बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद अब इसमें बारी आती है मलाई डालने की। तो मैं यहाँ पे मलाई डाल रही हूँ, घर की जो मलाई होती है दूध वाली वही डाल रही हूँ और फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप ये क्रीम और मलाई अपने हिसाब से कम ज़्यादा बढ़ा के डाल सकते हैं। वैसे एक बड़ा चम्मच तो इसमें जाएगा ही। तो रेसिपी अगर आपको देखिए पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर लिख के बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और यहाँ पे देखिए सब्जी बन के तैयार है। तो चलिए मिलती हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then बाय।